हेलो एवरिवान, प्रेसिपीज बाइरो तुझार में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे कॉफी, वो भी नेस कैफे के अल इन वन्स है तो इसका मैं आपको ट्रियू रिव्यू देने बादी हूँ तो इसका टेस्ट देखते है, कैसा है बहुत ही सिंपल है, इसमें अल्रेडी सब इंग्डियंट्स अविलेबल होते है जैसे के मिल्क, शुगर और ओविसली कॉफी होती है यह एक प्रिमिक्स है, तो प्रिमिक्स से हम बनाएंगे कॉफी इसमें सिर्फ होट वाटर ही आड़ करना होता है तो चलिए देख लेते हैं यहां पर मैं निस काफे का All-in-One Packet यूज़ कर रही हूँ यह एक Packet है, तस रुपे का आता है वीडियो को पूरा देखिए और फिर डिसाइड करें इसे आपको पर्चस करना है या नहीं इसके बैक साइड की तरफ मैथर भी दी होई है तो उसी तरीके से हम बनाएंगे तो यह 10 रुपीस का Packet है एक सैशे हम आज यूज़ करने वाले हैं तो इसे हम Open कर लेते हैं और जैसे कि Packet पर दिया है कि 120 ml Hot Water अड़ करना है Basically यह Coffee, Sugar और Milk Solid का Mixture है इसका टेक्शर आप देख सकते हैं तो एक्स्ट्रा कुछ करने की जरूरत नहीं है तो अभी हम इसमें एड़ कर देते हैं 120 ml Hot Water मेजरिंग करके मैंने बराबर से यहाँ पर 120 ml पानी एड़ कर दिया है अब इसे तुरंधी हम Mix कर लेते हैं ताकि नेस कैफे की जो पाउडर है वो जल्दी से Dissolve हो तो इस तरह से हम Stir करते रहेंगे एक मिनिट के लिए मैंने Stir कर लिया है और फिर मैं इसे टेस्ट करूँगी इसका Color और Close Up से इसकी Consistency भी देखिए मैंने जब इसे टेस्ट करा तो मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि ये टॉफी की तरह लग रहा था बिल्कुल इसमें जो कॉफी का टेस्ट होता है वो नहीं था और मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं आया इसकी Consistency भी आप देख सकते हैं बहुत ही डिफरेंट है जब हम रेगिलरली जो घर में कॉफी बनाते हैं उससे बेटर कि आप जो कॉफी के इंस्टन पाउडर के सैशे लेकर कॉफी बनाईए वो बहुत ही अच्छी बनते हैं और मेरे खहाल से आप अपने 10 रुपीज इसमें बेस्ट ना करें अगर आपको चॉकलेट टॉफी की टेस्ट पसंद आती है तो आप इसे ज़रूर ट्राइ कर सकते हैं या तो आप इसमें एक्स्ट्रा इंस्टन कॉफी पाउडर एड़ कीजिए मैंने वो ट्राइ नहीं हो सकता है उसके टेस्ट अच्छी आए तो आए होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हूं आपको नेक्स्ट रेसेपी के साथ तिल देन टेक केर बाबाई